पीएम नरेंद्र मोदी की सरकार का दूसरा कार्यकाल जल्द खत्म होने वाला है। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले प्रधानमंत्री ने भारत म्यांमार सीमा पर सुरक्षा को फुल प्रूफ बनाने के लिए एक बड़ा फैसला लिया है। म्यांमार सीमा पर सरकार 1643 किलोमीटर लंबी fencing लगाने जा रही है। बेहतर निगरानी की सुविधा के लिए सीमा पर एक गश्ती ट्रैक भी बनाया जाएगा। सीमा की कुल लंबाई में से Manipur के मोरेह में 10 किमी की दूरी पर पहले ही fencing लगाई जा चुकी है। इसके अलावा हाइब्रिड surveillance system HSS के माध्यम से fencing लगाने की दो पायलट परियोजनाएं क्रियान्वित की जा रही हैं। वे Arunachal Pradesh और Manipur में प्रत्येक एक किमी की दूरी पर fencing लगाएंगे। इसके अतिरिक्त Manipur में लगभग 20 किलोमीटर तक fencing लगाने के काम को भी मंजूरी दे दी गई है और काम जल्द ही शुरू हो जाएगा। मिजोरम के सीएम कर चुके हैं विरोध। मिजोरम के मुख्यमंत्री lalduhoma ने January के महीने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कई अन्य केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात की थी। कथित तौर पर उन्होंने म्यांमार की खुली सीमाओं पर fencing लगाने की केंद्र सरकार की योजना का विरोध किया। मुख्यमंत्री ने विदेश मंत्री एस Jaishankar के साथ अपनी बैठक के दौरान कहा था कि यदि केंद्र मिजोरम म्यांमार सीमा पर बाड़ का निर्माण करता है तो यह British औपनिवेशिक सरकार द्वारा की गई गलती को स्वीकार करने के समान होगा, जिसने भारत और म्यांमार में रहने वाले मिजो लोगों को विभाजित कर दिया था। उन्होंने कहा, मिजो लोग हमेशा सीमा पर बाड़ लगाने के प्रस्ताव का विरोध करते हैं।